Hello friends, welcome back to Lekisha food blog. आज हम besan ke laddo बनाने जा रहे हैं। इसके लिए हमने कढ़ाई के अंदर दो चम्मच देसी घी लिया है और हम दो कटोरी ही बेसन इसके अंदर डालेंगे। और मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि अगर besan ke laddo जब भी बनाएं तो आप गैस की जो फ्लेम है बिल्कुल धीमे रखिएगा, क्योंकि ज़्यादा तेज अगर मीडियम फ्लेम भी रखते हैं तो बेसन नीचे से कढ़ाई में चिपकने का अंदेशा रहता है, जलने की संभावना भी रहती है। तो आपको चम्मच से लगातार हिलाते रहना है और अगर बीच-बीच में गांठें हो तो थोड़ा सा खड़ा चम्मच चला के और थोड़ा सा प्रेशर डाल के भी आप गांठें खोल सकते हैं। अगर बेसन टाइट लगे तो आप बीच-बीच में पानी के छींटे दे सकते हैं। देखिए, पानी के छींटे देने से, आ, थोड़ी सी नमी आ जाएगी बेसन के अंदर और बेसन थोड़ा सा खिल जाएगा। तो बीच-बीच के अंदर आप थोड़े से अगर टाइट लगे तो आप पानी के छींटे भी दे सकते हैं। तो आपको धीमी आंच पे इसको हिलाते रहना है और पकने पे ये थोड़ी सी खुशबू देना शुरू कर देगा। तो अभी खुशबू आ रही है पकने की, तो थोड़ा सा और पका के हम जब तक पकेगा जब तक हम हिलाते रहेंगे इसको। काफ़ी अच्छी खुशबू आने लगी है अब। तो देखिए, अब हम इलायची वगैरह इसमें डालने के लिए कूटेंगे तो हम तकरीबन पाँच से छः इलायचियाँ ले लेंगे। इलायची से अलग ही, अ, खुशबू आती है और बेसन के जो लड्डू का है वो टेस्ट बढ़ जाता है। तो हमें अच्छी तरह इसको कूटना है। जब हम अभी हमने इसका नारियल का बूरा डाल दिया है और हम शक्कर का बूरा भी इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। शक्कर का बूरा डाला है। अब हम जो पीसी हुई इलायची है उसको हम डालेंगे, छिलके निकाल के जो बीच का जो चूरा है वो हमें इसके अंदर डालना है। तो इससे, अ, टेस्ट बढ़ जाएगा आपके नारियल ओ, besan ke laddo का। तो आपको अच्छी तरह चप-, पहले चम्मच से मिक्स करना है, उसके बाद आपको हाथों से मसल के इसको मिक्स करना है, क्योंकि बेसन के अंदर ये जो नारियल का बूरा और शक्कर है ये अच्छी तरह मिक्स होने चाहिए। तो अब हम हाथों से मिक्स करने जा रहे हैं। तो अच्छी तरह से आपको मुट्ठी से आपको पूरे जो बेसन है उन सभी को मिक्स करना है। बेसन काफ़ी खिला खिला नजर आ रहा है आपको। अब हमें हाथों से इसका लड्डू बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए, इस तरह से मुट्ठी बांध के आप लड्डू बना सकते हैं, एक हाथ से भी बना सकते हैं। आपको क्या हाथ मुट्ठी को हिलाते रहना है, लड्डू को हिलाते रहना है मुट्ठी में, तो ये गोल शेप में आते रहेंगे। आप दोनों हाथों से भी बना सकते हैं, दोनों मुट्ठियों से भी बना सकते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर besan ke laddo आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो आप बताइए, ये रेसिपी आपको कैसी लगी? तो ये एक नायाब रेसिपी है त्योहारों के लिए, अभी जैसे Diwali भी आने जा रही है तो चलिए।